नमस्कार दोस्तों, अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर की आधारशिला रखते और भूमि पूजन करते हुए प्रधानमंत्री narendra modi ने जब लोगों को संबोधित करना शुरू किया तो राम मंदिर आंदोलन के चिर परिचित नारे जय श्री राम को लगातार उन्होंने सियावर रामचंद्र की जय और जय सिया राम का नारा ही बार बार दोहराया। ऐसा अनायास ही नहीं हुआ है। मोदी के भाषण का शेष कथानक दरअसल इसी नारे की व्याख्या करता है और इसीलिए यह नारा क्यों लगाया गया, यह समझना बहुत अहम हो गया है। जय श्री राम से जय सिया राम पर वापसी के गहरे राजनीतिक और सामाजिक मायने हैं और इनमें भविष्य की राजनीति के नए बीज संरक्षित हैं। इसी नारे के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने राम के नाम पर राजनीति की दिशा को भी उसकी दूसरी यात्रा पर आगे बढ़ा दिया है। राजनीतिक दृष्टि से देखें तो जय श्री राम का सफर यहां से खत्म होता है और जय सिया राम के साथ आगे की यात्रा प्रारंभ होती है। आइए पहले इन नारों की जड़ों को एक बार समझने की कोशिश करते हैं। इससे मोदी का संदेश और आगे की राजनीति के दरवाजे खुद ब खुद खुले दिखाई देने लगेंगे। तो कैसे छाया जय श्री राम? उत्तर भारत की लोक स्मृति में राम को याद करने के लिए जो सहज स्वाभाविक शब्द या शैलियां रही हैं, वो या तो जय सिया राम के उच्चार की रही हैं और या फिर श्री राम, जय राम, जय जय राम के स्तुति नियम की रही हैं। इसमें जय श्री राम का उद्घोष एक नई बात थी। जय श्री राम न तो परिक्रमा और पारायण का नियम न्यास था और न ही सामान्य जन का संबोधन व्यवहार था। यह उद्घोष था एक आंदोलन का। इस आंदोलन और उद्घोष में बरसों से रची बसी राम की छवि को भी जनमानस में बदलना शुरू कर दिया था। बाल रूप में घरों के झूलों, सिंहासनों में रखे राम या राम दरबार के रूप में परिवार और हनुमान के साथ सुशोभित राम ने अचानक मुकुट त्याग कर जटा बांध ली और रौद्र रूप धारण कर लिया। उनके हाथ आशीष में उठे हुए नहीं थे। नेत्रों में क्षमा और दया, शांति और गंभीरता नहीं थी। वहां पर तेज था, क्रोध था, उग्रता थी, रण और विनाश के लिए व्यग्रता थी। इस तस्वीर और नारे ने राम की छवि को बदलने और राम मंदिर आंदोलन को वीर रस वाला भाव देने में अपनी महती भूमिका निभाई। जय श्री राम 1990 के मार खाते कार सेवकों से लेकर आजकल गौवंश बचाने के लिए निकले गौ रक्षकों तक आक्रामक धर्मबद्धता का महामंत्र बन गया है। लेकिन यह भी सच है कि 1990 से अब तक के सफर में इस नारे को लेकर उत्साह कम होता गया। 90 के दशक की भाजपा रैलियों को याद कीजिए तो जय श्री राम एक अनिवार्य उद्घोष था। लेकिन अभी उत्तर प्रदेश और अन्य उत्तर भारतीय राज्यों में जेलें भर देने वाला यह नारा पिछले एक दशक में उत्साह और शक्ति प्रदर्शन की दृष्टि में धीरे-धीरे धीमा पड़ता गया। जय श्री राम की जगह विकास आ गया। विकास के मॉडल आए और आम भारतीयों के सपनों पर बात होने लगी।
तो क्यों लौटा जय सिया राम? बाबरी विध्वंस से लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक के सफर में जय श्री राम के नारे से जो कुछ हासिल किया जा सकता था वो किया गया, लेकिन अब आंदोलन की उग्रता का कारण और मकसद खत्म हो चुका है। मोदी दरअसल अपने भाषण में जय सिया राम के उच्चार के साथ अब वापस उसी राम पर लौटना चाहते हैं जो जनमानस की चेतना और व्यवहार का हिस्सा रहे हैं। राम को अब आंदोलन के पोस्टर से उतारकर वापस सर्वसाधारण तक ले जाने की तैयारी की जाएगी। राम से जुड़े लोग दोनों तरफ हैं, भाजपा के समर्थन में भी और विरोध में भी, राजनीतिक भी और अराजनीतिक भी, आमजन भी और बहुजन भी। इसलिए अब एक ऐसे राम को आगे लेकर जाना है जो सबके हैं। मोदी ने अपने भाषण में जोर देकर कहा भी कि राम सब में है और राम सबके हैं। मंदिर आंदोलन में योगदान से लेकर आगे के एक बड़ी और समावेशी राजनीति तक के रास्ते जय श्री राम से नहीं, जय सिया राम से ही खोले जा सकते हैं। मोदी के भाषण की यह एक अहम बात है। जय सिया राम का नारा राम को आंदोलन और पार्टी समर्थकों से निकालकर जन जन तक ले जाने का काम करेगा। यह दूर रहे लोगों को भी जोड़ेगा। जातियों के बीच यह एक पुल का काम करेगा और समाजों को एक साथ बैठाने का जरिया बनेगा। इस नारे से भाषण शुरू करके मोदी लगभग पूरे समय राम की व्यापकता, सुग्राह्यता और समावेशी छवि को ही विस्तार से बताते रहे। इससे नारे का मतलब समझा जा सकता है। वरिष्ठ पत्रकार मधुकर उपाध्याय कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी का जय सिया राम बोलना अनायास नहीं था, बल्कि इसके पीछे भाजपा की सोची समझी रणनीति है। अब मंदिर निर्माण शुरू हो गया है। अब सामाजिक और राजनीतिक तौर पर लोगों को राम से जुड़ने की कवायद की जरूरत है। गांव में मुस्लिम समुदाय के लोग भी हिंदू समुदाय से मिलने पर राम राम करके एक दूसरे का अभिवादन करते थे। इसलिए भाजपा को देर सवेर इसी नारे पर लौटना था। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में कहा कि जीवन का कोई ऐसा पहलू नहीं है जहां हमारे राम प्रेरणा नहीं देते हो। भारत की आस्था में राम, आदर्शों में राम, दिव्यता में राम, दर्शन में राम है। जो राम मध्य युग में तुलसी, कबीर और नानक के जरिए भारत को बल देते रहे थे, वही राम आजादी के दौरान बापू के भजनों में अहिंसा के रूप में थे। भगवान बुद्ध भी राम से जुड़े हैं। सदियों से अयोध्या नगरी जैन धर्म की आस्था का केंद्र रहा है। मोदी अपने भाषण में मर्यादा और जनमानस के राम को, उनकी वैश्विक छवि को उभारते रहे। यह जय श्री राम की डोर को छोड़े बिना संभव नहीं था। मोदी दरअसल जिस बिंदु तक देख रहे हैं, वहां से इस एक पहल में कांग्रेस के अभी तक के सॉफ्ट हिंदुत्व को पलट देने की क्षमता भी है और सोशल इंजीनियरिंग की राजनीति को एक सहज नायक देने का कौशल भी।
यह नारा अगर व्यापकता के साथ व्यवहार में पार्टी लेकर आएगी तो इससे समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के वोटरों और समर्थकों में भी आसानी से अपनी पैठ बनाई जा सकेगी। मोदी आगे के सामाजिक समीकरणों और उसमें राम की सर्वसुलभता को जोड़कर आगे बढ़ने का तुरुप खेल चुके हैं। देखना यह है कि आगे की राजनीति में यह पत्ता कितने खेल बदलता है। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।